सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। और हमारे आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Coast Guard Navik Exam की प्रिपरेशन के लिए इंग्लिश का एक Practice Set. दोस्तों वीडियो जो है टोटली आपके सिलेबस और पेपर पैटर्न के ऊपर आधारित तैयार किया गया है, तो इसको एंड तक ज़रूर से देखिएगा और आपका स्कोर कितना रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। साथ ही बोलूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि the word opposite in meaning to vigilant, यानी कि आपको जो है यहाँ पर विजिलेंट वर्ड के लिए ऑपोजिट मीनिंग को चूज़ करना है। तो इसके लिए जो है आपको सबसे पहले विजिलेंट वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए कि विजिलेंट का मीनिंग होता क्या है। तो अगर बात की जाए विजिलेंट की, तो देखिए इसका हिंदी मीनिंग जो होता है वो आपका होता है एक तरीके से सतर्क या फिर सावधान, ठीक है। तो इसका जो है आपको ऑपोजिट बताना है, यानी कि विलोम बताना है। तो देखिए यहाँ पे जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शंस दिए गए हैं एनॉयड, डिसप्लीज्ड, लीनियंट या फिर केयरलेस। तो देखिए जिस प्रकार विजिलेंट का मीनिंग होता है सतर्क या फिर सावधान, उसी प्रकार ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है केयरलेस, ठीक है। केयरलेस का मीनिंग क्या होता है, केयरलेस का मीनिंग होता है एक तरीके से लापरवाह, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी केयरलेस। अगर दूसरे वर्ड्स की बात की जाए तो देखिए एनॉयड का मतलब क्या होता है, एनॉयड का मतलब होता है नाराज़। डिसप्लीज्ड जो होता है उसका भी सेम मीनिंग होता है नाराज़, और लीनियंट जो वर्ड है इसका मीनिंग होता है आपका एक तरीके से दयालु, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है। चलिए आप लोगों को बताना चाहूँगा Unacademy के बारे में। Unacademy आप लोगों के लिए लेकर के आया है one stop destination for NDA, air force XY and navy exam, जिसमें कि बहुत कुछ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं थोड़ा इसके बारे में एक्सप्लेन कर देता हूं। तो दोस्तों इसमें जो है आप लोगों को daily free live test, hundred plus free special classes और इसके अलावा जो है आपको आपके सब्जेक्ट के regarding dedicated doubt clearing session भी दिए जाएंगे। और जिस एग्जाम की भी आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो उसके रिगार्डिंग जो है आप लोगों को अनलिमिटेड Practice Set दिए जाएंगे जिसकी आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके अलावा भी जो है आप लोगों को उन एग्जाम्स के रिगार्डिंग ढेर सारा स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाएगा। और अगर आप लोग एनडीए एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसमें जो है आपको रिटर्न के साथ में एसएसबी एग्जाम की भी प्रिपरेशन करवाई जाएगी, जिससे कि आप लोग एनडीए, एयरफोर्स एक्सवाई और नेवी के रिटर्न को आसानी से क्वालिफाई कर लो। और दोस्तों साथ ही में जो है Unacademy के द्वारा दो नए बैच भी शुरू किए जा रहे हैं, जो कि आपके हैं विक्रांत इंडियन नेवी और अग्नि एनडीए। इन दोनों कोर्सेज को जो है 25 अगस्त से शुरू किया जा रहा है, जिनमें डिफेंस के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। तो अगर आप लोग इन कोर्सेज में इनरोल करना चाहते हो तो आप लोगों को सिंपली Unacademy का लर्नर ऐप इंस्टॉल कर लेना है और उसमें सिंपली आपको रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद में आपसे पूछा जाएगा चूज़ कोर्स, तो कोर्स में जो है दोस्तों आपको डिफेंस की कैटेगरी में एनडीए, एयरफोर्स एक्सवाई और नेवी को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको गेट Subscription के बटन के ऊपर क्लिक करना है और वहाँ से जो है एक Subscription प्लान को चूज़ कर लेना है।
उसके बाद जो है आपसे पूछा जाएगा एक Refferal Code, तो Refferal Code में दोस्तों आपको DEFENCEPOINT ज़रूर से डाल देना है, जिससे कि अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को आप लोगों को मिल जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप लोग Unacademy के इन कोर्सेज में इनरोल कर सकते हो। सारी लिंक्स जो है आप लोगों को हमारे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो, और यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि find the correctly spelled word, यानी कि आपको ऑप्शंस में से उस स्पेलिंग को चयन करना है जो कि आपको यहाँ पर सही दी गई है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए ऑप्शन नंबर ए में जो है आपको एक वर्ड दिया गया है कंटेनमेंट। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, तो देखिए कंटेनमेंट मतलब हो गया संतुष्टि। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसकी स्पेलिंग जो होती है वो आपकी होती है C O N T E I N M E N T. ठीक है, जबकि यहाँ पर देखिए टी ई एन यूज़ किया गया है, तो पहली ऑप्शंस जो है ये आपकी गलत हो जाती है। उसके बाद में देखिए ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर आपको वर्ड दिया गया है कंसाइनमेंट। ठीक है, कंसाइनमेंट का मतलब क्या होता है, तो कंसाइनमेंट का मतलब होता है ऐसी वस्तुओं को जमावड़ा जिनको कहीं दूसरी जगह पर भेजा जाना हो। ये वर्ड जो है आप लोगों ने पहले भी सुन रखा होगा। और यहाँ पर देखिए कंसाइनमेंट की स्पेलिंग जो है वो बिल्कुल सही दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दूसरे वर्ड्स को देखने की भी ज़रूरत नहीं है, हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कंसाइनमेंट। ठीक है, और कंसाइनमेंट का वर्ड का मीनिंग आप लोगों को पता होना चाहिए कि ऐसी वस्तुएँ जिनको कहीं एक जगह से दूसरी जगह पर भेजा जाना हो। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, यहाँ पर दोस्तों देखिए क्वेश्चन किस टाइप का दिया गया है कि स्पॉटिंग द एरर का, और आपको जो है नाविक एग्जाम में दो या तीन क्वेश्चन जो है स्पॉटिंग द एरर से देखने को मिल जाएँगे। तो इनको जो है आप लोग बिल्कुल भी नेग्लेक्ट मत कीजिएगा, इतना हार्ड आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो इनको ध्यान से समझिए। यहाँ पर क्या बोला गया है, क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़िए कि the car that he is using these days is belonging to his employer. ठीक है, यहाँ पर ये आपको मीनिंग दिया गया है, ये आपको जो है यहाँ पर सेंटेंस दिया गया है। तो इस सेंटेंस में जो है आपको यहाँ पर बताना है कि कौन से पार्ट में जो है यहाँ पर एरर है। ऑप्शंस में दिया गया है कि नो एरर, यानी कि इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है। ऑप्शन नंबर बी कि the car that he is using, option number C these days is belonging, या फिर option number D to his employer. तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया है कि बिलोंगिंग, ठीक है, इसमें देखिए आपको एक वर्ड दिया गया है बिलोंगिंग, ये बिलोंगिंग जो है यहाँ पर गलत है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा इस सेंटेंस का, उस पार्ट में यहाँ पर एरर है। ऐसा क्यों? तो देखिए बिलोंग शब्द जो होता है वो नॉन एक्शन वर्ब है। क्या है? एक नॉन एक्शन वर्ब होती है जिसका प्रयोग जो है कभी भी कंटिन्यूअस टेंस में नहीं किया जाता। इसका प्रयोग जो है हम लोग जब भी करते हैं तो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है बिलोंगिंग टू हिज एम्प्लॉयर के जगह पे क्या आ जाएगा, बिलोंग्स टू हिज एम्प्लॉयर। ठीक है, अगर मैं बात करूँ कि इस सेंटेंस का सही वाक्य क्या होगा, यानी कि ये जो है कैसे सेंटेंस लिखा जाएगा, तो ये सेंटेंस हो जाएगा आपका the car that he is using these days बिलोंग्स टू हिज एम्प्लॉयर, ठीक है, यानी कि यहाँ पर बिलोंगिंग नहीं आएगा। ये आपको क्लियर हो गया। चलिए तो अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, और यहाँ पर भी जो है आपको एक स्पॉटिंग द एरर का क्वेश्चन दिया गया है। तो यहाँ पर जो है हमारा सबसे पहला काम है सेंटेंस को पढ़ना। तो चलिए सेंटेंस को रीड कर लेते हैं। तो सेंटेंस में बोला जा रहा है कि three years have elapsed since I had gone to visit my aunt in the city. तो इस सेंटेंस में आपको फाइंड करना है कि कहाँ पे जो है इस सेंटेंस में एरर है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शंस को सबसे पहले चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि no error, option number B में बोला गया है कि since I had gone to, option number C कि थ्री इयर्स हैव इलिप्स्ड, या फिर option number D visit my aunt in the city. तो देखिएगा कि यहाँ पे जो है कौन से पार्ट में गलती है, तो मैं बोलूँगा यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि since I had gone to, ये जो दिया हुआ है यहाँ पर जो है गलती है। अब ऐसा क्यों है? तो देखिए एक रूल होता है इंग्लिश में कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट टेंस जो है वो एक साथ प्रयोग नहीं किए जाते, यानी कि इनका प्रयोग जो है वो कभी भी एक साथ नहीं किए जा सकते, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सेंटेंस में क्या बोला गया है, अगर मैं इसका हिंदी मीनिंग आपको समझाऊं सेंटेंस का, तो यहाँ पर बोला गया है कि तीन साल गुजर चुके हैं जब मैं गया अपनी चाची के घर। यही तो बोला गया है ना कि three years have elapsed since I had gone to visit my aunt in the city, यही बोला गया है। अब देखिए यहाँ पर ये जो गया शब्द है ना, आई हैड गोन, यानी कि ये जो गया शब्द है ये पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग दिखा रहा है। तो यहाँ पर देखिए आई हैड गोन जो है यहाँ पर इसकी जगह पे यूज़ क्या होगा, I went का यूज़ होगा। किसका यूज़ होगा, I went का। तो फिर देखिए ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, यानी कि इसका सही प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपके three years have elapsed since I went to visit my aunt in the city. ये जो है अब सेंटेंस परफेक्ट है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि कौन से सेक्शन में एरर था और क्या एरर यहाँ पे था। क्लियर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच, यहाँ पर इस सेंटेंस में भी जो है आपको सेम उसी टाइप का क्वेश्चन दिया गया है स्पॉटिंग द एरर का। यहाँ पर क्या बोला गया है कि he assured me that he will return in an hour, ठीक है, ये बोला गया है। यहाँ पर इस सेंटेंस में देखिए बोला गया है ही विल रिटर्न, ये जो है यहाँ पर गलत दिया हुआ है। क्या दिया गया है कि ही विल रिटर्न, यानी कि पार्ट फर्स्ट में जो है ये गलत दिया हुआ है। अब ऐसा क्यों? तो देखिए रूल क्या होता है कि इनडायरेक्ट नरेशन के अनुसार, ठीक है, यानी कि जो इनडायरेक्ट नरेशन होता है उसके अकॉर्डिंग रिपोर्टिंग वर्ब के पास्ट टेंस में होने पर जो है विल के स्थान पर हम लोग वुड का यूज़ करते हैं। क्या करते हैं, जब भी इनडायरेक्ट नरेशन के अकॉर्डिंग रिपोर्टिंग वर्ब के पास्ट टेंस में होने पर जो है हम लोग विल का यूज़ नहीं करके वहाँ पर जो है वुड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, तो ये सेंटेंस जो है करेक्ट सेंटेंस होगा कि he assured me that he would return in an hour, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में ही जो है यहाँ पर गलती दी गई है, He will नहीं होगा, यहाँ पर जो है ही वुड होगा। ठीक है, क्लियर हो गया, समझ में आया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि choose appropriate word for the sentence, यानी कि आपको जो है ऑप्शंस के अकॉर्डिंग सही वर्ड को यहाँ पर चूज करना है। सेंटेंस देखिए क्या दिया गया है कि some verbs needs a dash to convey the full meaning. ठीक है, यानी कि इसका अगर मैं हिंदी मीनिंग आपको समझाऊं कि इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग ये होता है कि कुछ वर्ब्स को आवश्यकता होती है एक, ठीक है, अपने अर्थ को बताने की। तो यहाँ पर किस चीज़ की ज़रूरत होती है वर्ब्स को कि उसका जो है अर्थ आपको समझ में आए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया गया है कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, ये कॉम्प्लीमेंट जो है यहाँ पर सही आंसर हमारा हो जाएगा। ऐसा क्यों? तो देखिए कॉम्प्लीमेंट जो होता है उसका मीनिंग होता है एक तरीके से पूरक। ठीक है, और देखिएगा वर्ब्स को जो है आवश्यकता होती है, यानी कि ज़रूरत होती है अपने अर्थ को बताने के लिए कॉम्प्लीमेंट की, यानी कि पूरक की। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमारा इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, कंपोनेंट का मतलब क्या होता है? तो कंपोनेंट का मतलब जो है ऑप्शन नंबर बी में जो दिया गया है कंपोनेंट, तो इसका मतलब होता है पुर्जा। ठीक है, क्या हो जाएगा? पुर्जा। और ये जो कॉम्प्लीमेंट्री आपको दिया गया है ऑप्शन नंबर सी में, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब हो गया उपहार, तो ये तो यहाँ पे आ ही नहीं सकते। क्लियर हो गया। चलिए बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब देखिएगा दोस्तों question number seven, idioms and phrase का क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपको दिया गया है। दो क्वेश्चन जो है भाई लोग आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे, यानी कि ईडियम एंड फ्रेज से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। फिर आपके जो है स्पोर्टिंग द एरर से जो है आपको दो क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। एक्टिव पैसिव से जो है आपको एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर जो है नरेशन के सेक्शन से जो है आपको यहाँ से एक दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ जो है फिक्स चैप्टर हैं, कुछ फिक्स जो है टॉपिक्स हैं जहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, मैं आपको जो है एक एक टॉपिक करवाऊंगा, तो आप लोगों को डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्या बोला गया है कि to have an axe to grind, इसका मतलब क्या होता है? तो इस ईडियम का जो है आपको सबसे पहले मीनिंग समझना है। तो to have an axe to grind मतलब कि इसका मतलब हो गया एक तरीके से अपने स्वार्थ को सिद्ध करना, यानी कि एक तरीके से स्वार्थ से भरा हुआ उद्देश्य जो होता है उसके लिए हम लोग बोलते हैं कि to have an axe to grind. ये क्लियर हो गया। प्लिंथ टू पैरामाउंट अगर आप लोगों ने बुक पढ़ी है तो उसके जो है पहले ही चैप्टर में जो है आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसका मीनिंग जो है सही क्या हो जाएगा। ऑप्शंस दिए गए हैं कि to, to fail a arouse interest, option number B कि to have a selfish end to serve, option number C कि to work for both sides, या फिर option number D to criticise someone. तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में जो है आपको दिया गया है कि to have a selfish end to serve.
ठीक है, क्या दिया गया है, to have a selfish end to serve, तो ये जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिर देखिए ये क्या दिया गया है, टू फेल अराउज इंटरेस्ट, ठीक है, यानी कि रुचि जगाने में असमर्थ, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, किसी चीज़ के इंटरेस्ट को जगाने में असमर्थ, ठीक है। और एक और दिया गया है to work for both sides, ठीक है, यानी कि दोनों तरफ लाभ करना, ठीक है, ये हो गया, तो ये भी जो है यहाँ पर नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर जो है हमारा इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे जो, जो है आपको फिर से एक इडियम एंड फ्रेज दिया गया है। देखिएगा इडियम का मीनिंग क्या है, तो इडियम दिया हुआ है कि have a foot in the grave. तो आपको जो है यहाँ पर पढ़ते ही समझ आ जाना चाहिए कि इसका मीनिंग क्या है, बहुत ही ईजी है। तो ये जो है एक मुहावरा होता है जिसका अर्थ होता है कि कब्र में पैर लटकना, ठीक है, मतलब कि मृत्यु के जो है क-, निकट होना, यानी कि एक तरीके से जो है अपनी मौत के करीब पहुंचना, ठीक है। तो इसके लिए जो है आपको बताना है कि कौन सा मीनिंग सही होगा। ऑप्शंस दिए गए हैं कि have no interest in life, option number B be afraid to die, option number C have an incurable disease, या फिर option number D be close to death, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर डी में आपको दिया गया है बी क्लोज टू डेथ, तो ये जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर दूसरे ऑप्शंस की बात करें कि have no interest in life, तो इसका मतलब क्या हो गया, मतलब कि अपने लाइफ में कोई भी रुचि ना होना, यानी कि कोई भी इंटरेस्ट ना होना। फिर दिया गया है कि हैव एन इनक्यूरेबल डिजीज़, ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, तो इसका मतलब हो गया एक तरीके से कोई रोग होना, ठीक है, यानी कि कोई बीमारी होनी, ठीक है। और एक और दिया गया है कि बी एफ्रेड टू डाई, ठीक है, यानी कि मरने से डरना। तो ये जो तीनों हैं ये गलत हो जाएंगे और have a foot in the grave के लिए जो है करेक्ट हो जाएगा be close to death. Clear हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पर जो है क्या बोला जा रहा है कि select the most appropriate synonym of the given word. तो सिनोनियम बताना है भाई, ठीक है। सिनोनियम और एंटोनियम ये जो दोनों मिलो मिला के जो है आपको दो से तीन क्वेश्चन आपके नाविक एग्जाम में देखने को मिलेंगे। पंद्रह मार्क्स की जो है इंग्लिश आपके एग्जाम में पूछी जाती है। ये सब आप लोगों को पता होगा, मैंने आपको पहले भी जो है बता रखा है, ठीक है। वर्ड क्या दिया गया है, एक्यूरेट। एक्यूरेट जो है आपको यहाँ पर वर्ड दिया गया है और इसके लिए जो है आपको यहाँ पर सिनोनियम चूज करना है। तो एक्यूरेट मतलब एक तरीके से यथार्थ या फिर सही, ठीक है। इसके लिए जो है आपको सिनोनियम बताना है। तो सिनोनियम जो है क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है प्रीसाइज, ठीक है। प्रीसाइज जो है ये दिया गया है, इसका मतलब हो गया एक तरीके से स्पष्ट, ठीक है, यानी कि स्पष्ट या फिर सही, जिसका भी मतलब यही होता है कि यथार्थ या फिर सही। क्लियर हो गया। तो ये जो है आपके यहाँ पर सिनोनियम हो जाएगा एक्यूरेट के लिए।
चलिए हम दूसरे वर्ड्स को भी जान लेते हैं। तो देखिए रियल दिया गया है, ठीक है। रियल का मतलब क्या होता है? एक तरीके से सही नहीं, मतलब वास्तविक जो होता है उसके लिए हम लोग बोलते हैं रियल। फिर देखिए एक वर्ड दिया गया है सिंसियर। सिंसियर का आप लोगों को सभी को पता होगा कि ईमानदार जो होता है, ठीक है, उसके लिए हम लोग बोलते हैं ना सिंसियर। और जेन्युइन मतलब हो गया एक तरीके से असली, ठीक है। सारे वर्ड्स का मीनिंग समझ आ गया और आप लोगों को पता चल गया कि एक्यूरेट का जो है सिनोनियम क्या होता है। ये जो है आपके एयरफोर्स एक्स और वाई ग्रुप एग्जाम में प्रीवियस ईयर में भी आ चुका है, तो उस हिसाब से भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज हम देख लेते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। और यहाँ पर जो है आपको एक एंटोनियम चूज़ करना है। क्या बोला गया है कि select the most appropriate antonym. पहले आपको सिनोनियम दिया हुआ था, अब जो है आपको यहाँ पर एंटोनियम बताना है। वर्ड क्या दिया गया है, तो आपको एक वर्ड दिया गया है होप, ठीक है। होप का मतलब क्या होता है? आशा करना, to want some to want something to happen और बी ट्रू, यानी कि एक तरीके से आशा करना। इसके लिए जो है एंटोनियम क्या हो जाएगा, ऑप्शंस देख लेते हैं। तो डेयरिंग, करेज, डिस्पेयर या फिर कॉन्फिडेंस। तो होप के लिए जो है दोस्तों हमारा एंटोनियम हो जाएगा डिस्पेयर, ठीक है। डिस्पेयर मतलब क्या हो गया, the state of state of having lost all hope, यानी कि एक तरीके से निराशा। इसको जो है हम लोग बोलेंगे निराशा। आशा का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, निराशा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी डिस्पेयर। चलिए मैं आपको दूसरे वर्ड्स के भी मीनिंग बता दूं। तो डेयरिंग का मीनिंग क्या होता है, डेयरिंग मतलब हो गया एक तरीके से, मतलब बोलते हैं ना डेयरिंग है ये, ठीक है। फिर देखिए एक वर्ड दिया गया करेज। करेज मतलब होता है आपका साहस, ठीक है। और एक कॉन्फिडेंस दिया गया है, तो कॉन्फिडेंस का मतलब आपको पता ही होगा, आत्मविश्वास होता है कॉन्फिडेंस का। तो यहाँ पे होप के लिए हो जाएगा option number C despair. Clear है। चलिए अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन फॉर यू में एक क्वेश्चन जो है आप लोगों के लिए है, खुद से ट्राई कीजिएगा इसको बनाने की, और इसका राइट आंसर जो भी होगा आपका नीचे कमेंट बॉक्स में जो है आपको कमेंट करके ज़रूर से बताना है। मैं हर वीडियो के नीचे जो है आपको एक क्वेश्चन फॉर यू में क्वेश्चन देता हूँ। आप लोगों में से जो है काफ़ी लोग इसका सही आंसर देते भी हैं और काफ़ी लोग जो है इसको नेगलेक्ट कर देते हैं, तो आपको इसको नेगलेक्ट नहीं करना है। मैं आपको जो भी क्वेश्चन देता हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, आपके प्रीवियस ईयर में आ चुके होते हैं, तो इनको इग्नोर मत कीजिएगा। आपको जो है यहाँ पर एक ईडियम दिया गया है कि इन ए नटशेल, ठीक है। इसका जो भी आपका सही मीनिंग होगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चन जो है समझ में आ गए होंगे और कोई भी डाउट जो है इस वीडियो को लेकर के नहीं रहा होगा। तो अगर आपको फिर भी कोई डाउट है या फिर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।